फ्रेंड्स, इस वीडियो के माध्यम से हम चार स्टॉक को साथ में डिस्कस करने वाले हैं। हम बात करेंगे deepak nitrite की। deepak nitrite ने जिस तरह से पिछले दिनों लोगों को मालामाल किया था, बहुत ही शानदार रिटर्न दिया था, वही रिटर्न आगे भी मिल सकता है। उसके पीछे क्या वजह है, इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। बहुत बड़ी अपडेट निकल कर आई है, उसको डिस्कस करेंगे, जिससे आपको भी समझ में आ जाएगा कि वाकई में deepak nitrite आने वाले समय में फिर से आपको मालामाल कर सकता है। और फ्रेंड्स, कंपनी का कारोबार और कंपनी की परफॉर्मेंस बहुत ही जबरदस्त है, तो इसमें आपको निवेश के बारे में सोचने के लिए ये वीडियो आपको बहुत देखना जरूरी है। साथ में फ्रेंड्स, हम आईटीसी को डिस्कस करने वाले। आईटीसी ने सब लोगों को गलत साबित किया। जब बाजार में एक तरफा गिरावट का माहौल बना था, तब आईटीसी अकेला स्टॉक था जो दौड़ रहा था और बहुत ही शानदार रिटर्न दिया इसने इस गिरावट के दौर में। जब बाजार लगातार गिरा था, बाजार लगातार सेंसेक्स में गोते खा रहा था, उस समय दौड़ते हुए इसने शानदार अपनी पुरानी हाई के आसपास पहुंच चुका है और लग रहा है कि इस बार ये आईटीसी कमाल करेगा। तो आईटीसी को डिस्कस करेंगे। बहुत सारे रिसर्च एनालिस्टों की राय निकल के आ रही है आईटीसी को लेकर, क्या है टारगेट, उसको भी डिस्कस करेंगे, जिससे आपको भी समझ में आएगा कि वाकई में आईटीसी में निवेश करना चाहिए। साथ में एक कंपनी को हम डिस्कस करने वाले जो आपको बोनस देने जा रही है। एक छोटी सी कंपनी है, पेनी स्टॉक की श्रेणी में आती है, लेकिन आपको बोनस देने जा रही है। अगर आपको बोनस में इंटरेस्ट है तो इसमें निवेश करना चाहिए। इसने काफी जबरदस्त रिटर्न दिया है लोगों को कम समय में। एक कंपनी को हम डिस्कस करेंगे जो आपको अच्छा खासा डिविडेंड देने जा रही है, बहुत ही मजबूत कंपनी है और आने वाले समय में इस कंपनी में निवेश करते हो आने वाले समय आपको अच्छा खासा रिटर्न मिल सकता है। तो ये चारों स्टॉक को एक साथ में डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे deepak nitrite को। फ्राइडे के दिन आप देखोगे तो 2235 पर स्टॉक की क्लोजिंग रही, जहां पे 0.24% की मामूली सी गिरावट देखने को मिली। और आपको यह भी पता होगा कि बाजार में भी करीब 250 पॉइंट की गिरावट थी। अगर हम बात करें deepak nitrite की, तो यह केमिकल मैन्युफैक्चरिंग करने वाली कंपनी है जो बेसिक केमिकल और स्पेशलिटी केमिकल दोनों तरह के केमिकल बनाती है। कंपनी बहुत ही मोनोपोली बिजनेस करती है, मजबूती के साथ आगे बढ़ रही है। कंपनी के अगर किस किस सेगमेंट में काम कर रही है और किस क्षेत्र के लिए कंपनी अपने प्रोडक्ट देती है, तो आप देखोगे फॉर पेट्रोकेमिकल सेक्टर में इनके प्रोडक्ट की डिमांड है। साथ में agrochemicals division, rubber, pharmaceutical sector, paper industry, textile industries और डिटर्जेंट इंडस्ट्रीज में इनके केमिकल की डिमांड है। अब आप देख लो कि कितनी सारी कंपनियों में इनके प्रोडक्ट की सप्लाई होती है, इस वजह से ये स्टॉक तेजी से दौड़ रहा है। कंपनी के प्लांट देखे तो गुजरात में है, महाराष्ट्र में है, तेलंगाना में है, यानी कंपनी बहुत तेजी से और पूरी क्षमता से कारोबार को आगे बढ़ा रही है और इनके कारोबार में और वृद्धि होगी क्योंकि बहुत सारे बड़े-बड़े सेक्टर में इनके प्रोडक्ट की डिमांड है और इसी वजह से ये कंपनी कमाल कर रही है, न कि सिर्फ रूमर बेच चलने वाली कंपनी है, वाकई में ये बहुत मजबूत कंपनी है। इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो पिछले पाँच साल में इसने शानदार रिटर्न दिया लोगों को। मात्र 131 की प्राइस थी इसकी 31 मार्च 2017 को, अब वो 2200 पे स्टॉक है। तो देख लो आप कितना जबरदस्त रिटर्न दे चुकी है। आप देखोगे अगर पिछले एक साल का ही रिटर्न तो ये 1587 पर जाके आ चुका है। तो 1500 रुपये का शेयर था और इसकी जो हाई बनी थी वो थी करीब 2925 की 29 अक्टूबर 2021 को, तो दुगना हुआ था एक साल में ही, इसने बहुत ही ज़बरदस्त रिटर्न दिया। और अभी फिलहाल छः महीने से गिरावट के दौर में ऊपर के लेवल से काफ़ी नीचे आ चुका है, क्योंकि आपको पता है बाजार में भयंकर गिरावट भी हुई थी और इस वजह से तीन हज़ार का स्टॉक आपको बाईस सौ के आसपास मिल रहा है। यहाँ पे सबसे जो बड़ी अपडेट निकल के आ रही है, इकरा ने deepak nitrite की रेटिंग को अपग्रेड किया है। यानी जो इनकी पहले लॉन्ग टर्म रेटिंग थी डबल ए माइनस, उसको डबल ए कर दिया है, यानी उसकी रेटिंग को बढ़ा दिया है। और जो शॉर्ट टर्म रेटिंग थी वो ए वन प्लस कर दिया है, जो इन्होंने seven hundred fifty six point two seven crore rupees का बैंक से लोन लिया उसके ऊपर, तो रेटिंग बढ़ चुकी है, यानी डबल ए माइनस की जगह पे डबल ए हो चुकी है और ए प्लस कर दी है शॉर्ट टर्म के लिए। तो इसी तरह से जो इकरा ने इनकी और एक कर्ज लिया बैंकों से 490 करोड़ रुपीज़ का, उसकी रेटिंग को भी उन्होंने अपग्रेड किया, यानी पहले जो रेटिंग थी उनकी डबल ए, उसको शॉर्ट टर्म रेटिंग को बढ़ा के ए वन प्लस कर दिया गया है। तो इस तरह से देखो कि लगातार रेटिंग बढ़ रही है। ऊपर से इसकी रेटिंग एजेंसी ने इसके लॉन्ग टर्म रेटिंग को पॉजिटिव आउटलुक दे दिया है। तो इससे एक बात समझ में आ रही है कि कंपनी का कारोबार बिल्कुल पटरी पे है और रेटिंग एजेंसी को विश्वास है कि कंपनी कमाल करेगी, इसीलिए उसकी रेटिंग को बढ़ाया जा रहा है। तो बिल्कुल आपको इसमें निवेश करके रखना चाहिए और आने वाले समय स्टॉक आपको कमाल करता हुआ दिखाई देगा। अगर हम इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न को डिस्कस करें तो प्रमोटर की होल्डिंग यहाँ पे 45.69% की है, जो तीन क्वार्टर से अनचेंज है, बिल्कुल उसको छेड़ा नहीं गया है। यहाँ पे इनका कोई भी गिरवी शेयर नहीं है, तो प्रमोटर की स्थिति काफ़ी मजबूत है। अब बात अगर एफआई की करें तो 11.43% की होल्डिंग जून में थी, 10.85 हुई सितंबर में, फिलहाल 8.84% की होल्डिंग है। तो एफआई ने यहाँ पे अपना प्रॉफिट बुक किया है, लेकिन अच्छी खासी होल्डिंग अभी भी है। बात अगर डीआई की करें तो 10.40% की होल्डिंग जून में थी, 10.61 हुई सितंबर, फिलहाल 10.74% की होल्डिंग है। तो डीआई हर क्वार्टर में अपनी होल्डिंग को बढ़ा रहे। म्यूचुअल फंड की अगर बात करें तो 8.29% की होल्डिंग जून में थी, 7.60 हुई सितंबर, फिलहाल 6.65% की होल्डिंग है। तो म्यूचुअल फंड ने भी अपना प्रॉफिट बुक किया है। तो यहाँ पे अदर्स की बात करें तो 32.48% की होल्डिंग जून में थी, 32.85 हुई सितंबर, फिलहाल 34.73% की होल्डिंग है। तो ये शेयर होल्डिंग पैटर्न में हमें एक बात समझ में आ रही है कि प्रमोटर बहुत मजबूत है, एफआई ने अपना प्रॉफिट बुक किया, म्यूचुअल फंड ने भी प्रॉफिट बुक किया, लेकिन डीआई अपनी होल्डिंग को लगातार बढ़ा रही है। शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही शानदार है। कंपनी के अगर फंडामेंटल हम चेक करें तो मार्केट कैप कंपनी का thirty thousand five hundred fifty seven crore rupees का है। इनका पी रेशियो 39.39 का है, पीबी रेशियो 13.02 है और इंडस्ट्रीज का पी निकल के आता है 19.53 का। आरओई इनका 39.60% है और ईपीएस 79.89 है। डिविडेंड कंपनी देती है 0.20% का, बुक वैल्यू है 207.33 की। तो काफ़ी अच्छे फंडामेंटल है। कंपनी की अगर रिवेन्यू को देखें तो लगातार बढ़ा है। दिसंबर 2020 में 1235 करोड़ रुपीज़ का था, मार्च में बढ़कर 1463 करोड़ रुपीज़ हो गया।
जून 2021 में 1526 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू मिला कंपनी को, सितंबर में बढ़कर 1681 करोड़ रुपीस हो गया और दिसंबर 2021 में 1722 करोड़ रुपीस हो गया। तो आप देखोगे हर क्वार्टर में कंपनी का रेवेन्यू लगातार बढ़ रहा है। इससे एक बात समझ में आ रही है कि कंपनी तेजी से अपने बिजनेस को आगे बढ़ा रही है। प्रॉफिट को अगर देखें तो दिसंबर 2020 में 217 करोड़ रुपीस का था, मार्च में 290 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट हुआ, जून में बढ़कर 303 करोड़ रुपीस हो गया, सितंबर में थोड़ा सा घटा 254 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट हुआ और दिसंबर 2021 में 242 करोड़ रुपीस का प्रॉफिट कंपनी को मिला। तो पिछले दिसंबर से इस दिसंबर में प्रॉफिट में बढ़ोतरी हुई है। ये बात अलग है कि बीच में क्वार्टर में थोड़ी सी बढ़त हुई थी, लेकिन ओवरऑल कंपनी का प्रदर्शन बहुत ही शानदार है। और अगर नेटवर्थ को देखें कंपनी के तो मार्च 2021 में 2347 करोड़ रुपीस का था, जो बढ़कर 2828 हो गया है सितंबर 2021 में। तो कंपनी का कारोबार बहुत तेजी से बढ़ रहा है और ये स्टॉक आने वाले समय में फिर से आपको मालामाल कर सकता है। सिर्फ फाइव ईयर के लिए इसको होल्ड करके रखें, मुझे लगता है इस बार ये टेन थाउजेंड को आराम से टच कर सकता है। तो बिल्कुल निवेश करें, काफी मजबूत स्टॉक है क्योंकि ये मोनोपोली स्टॉक है। अब हम चलेंगे आईटीसी लिमिटेड की तरफ। स्टॉक 252 पर आया फ्राइडे को, जहां पे 0.84% की मामूली सी गिरावट देखने को मिली। इसकी परफॉर्मेंस अगर हम देखें तो पिछले एक साल पहले इसकी प्राइस 210 थी 26 मार्च 2021 को। फिर इसकी प्राइस आपको देखने को मिलेगी 24 फरवरी 2022 को, मतलब एक साल के बाद 208 के आसपास। तो पिछले एक साल में स्टॉक ने कोई भी परफॉर्मेंस नहीं दिखाई, वही प्राइस देखने को मिली जो एक साल पहले थी। लेकिन जब भयंकर गिरावट का दौर शुरू हुआ तब इसकी 2 मार्च को प्राइस 215 के आसपास थी। 215 का स्टॉक दौड़ते हुए करीब 255 के आसपास पहुंच गया। तो एक तरफा दौड़ा है जब गिरावट का माहौल शुरू हुआ। एक तरफ बाजार में सब शेयर गिर रहे थे तभी अकेला दौड़ रहा था। इससे एक बात समझ में आ रही है कि आईटीसी बहुत मजबूत है और गिरावट में आपके इन्वेस्टमेंट को बचा के रखता है। तो ऐसे स्टॉक में ही निवेश करना चाहिए। जब भी बाजार में क्रैश आए, ये स्टॉक आपकी अगर निवेश को थाम ले तो इससे बढ़िया स्टॉक हो ही नहीं सकता। और इसीलिए मैंने आपको लगातार कहा है कि आपको आईटीसी में निवेश करके रखना चाहिए। अब यहाँ पे रजत बोस जो टेक्निकल एनालिस्ट है उनकी तरफ से आईटीसी के लिए बाय की कॉल दी गई है। उनका ये शॉर्ट टर्म टारगेट है 258, 260, लेकिन उनका जो उनका कहना है कि स्टॉप लॉस आपको 251 का लगाना चाहिए। आने वाले इसमें शॉर्ट टर्म टारगेट इसका 260 का हो सकता है। और फ्रेंड्स यहाँ पे बहुत सारे जो टेक्निकल एनालिस्ट है उनकी तरफ से लगातार इसके बाय की कॉल आ रही है। तो मेहुल कोठारी जो आनंद राठी के टेक्निकल रिसर्च एनालिस्ट है उनका कहना है कि फिलहाल स्टॉक मजबूत रेंज में है और ये बुलिश जोन में आ चुका है। तो आने वाले समय में ये 280 से 285 के लेवल तक जा सकता है और इसका जो मजबूत सपोर्ट है वो 240 का है। ये सपोर्ट नहीं टूटेगा तब तक स्टॉक बुलिश जोन में आगे जा सकता है और आने वाले समय में ये कमाल कर सकता है। तो ब्रोकरेज हाउस का कहना है कि एग्रेसिव तरीके से इसमें खरीदारी की सलाह है क्योंकि ये बुलिश जोन में है और ये आने वाले समय में तेज़ी से भाग सकता है। और इसके जो टारगेट दिए जा रहे हैं आने वाले समय में, इसके टारगेट 300 से लेकर 330 का टारगेट आ सकता है आने वाले समय में। और अगर ये 259, 280 के सपोर्ट को इसने मेंटेन रखा है तो फिर ये सीधा 330 तक भी जा सकता है। और यहाँ पे जो मजबूत नीचे के सपोर्ट निकल के आ रहे हैं वो 240 से 224 के, ये तब जब तक नहीं टूटेंगे तब तक यहाँ पे बुलिश जोन बना रहेगा और स्टॉक आपको 330 तक जाता हुआ दिखाई दे देगा। तो यहाँ पे बहुत सारे ब्रोकर हाउस की तरफ से कि आपको इस समय इन्वेस्टमेंट करना चाहिए आईटीसी में, सब बुलिश है आईटीसी को लेकर।
यहाँ पे यस सिक्योरिटीज की तरफ से भी बाय की कॉल दी जा रही है। उनका कहना है कि आपको इसमें खरीदारी करनी चाहिए और यहाँ पे जो मजबूत सपोर्ट बताया उसका वो है 240 से लेकर 235 का, और जो इसके जो शॉर्ट टर्म जो टारगेट निकल के आ रहे हैं वो है 278 से 285 का। तो यहाँ से स्टॉक दौड़ेगा तो सीधा 285 तक जा सकता है और इसीलिए यहाँ पे निवेश की सलाह दी जा रही है यस सिक्योरिटीज़ की तरफ से। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे रिसर्च एनालिस्ट जो लगातार इसमें निवेश की सलाह दे रहे हैं और यहाँ पे सबसे बड़ी बात जो निकल के आ रही है कि इसके जो रिसेंटली टारगेट है वो दिखाए जा रहे हैं 279 और फिर 315 का। ये आपको ध्यान रखना है। पहला टारगेट जो निकल के आएगा वो है 279 का और उसके बाद में है 315 का टारगेट। तो बिल्कुल स्टॉक 300 को क्रॉस करने को तैयार है और सबकी जो राय निकल गई उसके हिसाब से आईटीसी में इस समय आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए, क्योंकि मजबूती के साथ आईटीसी आगे बढ़ रहा है। अगर हम फंडामेंटल चेक करें आईटीसी के तो market cap three lakh fourteen thousand fifty eight crore rupees का है। पी रेशियो इसका twenty three point eight two का है, पीबी रेशियो 5.20 है और यहाँ पे आरओई निकल के आ रहा है twenty point nine five percent, E P S इसका ट्वेल्व पॉइंट जीरो टू का, डिविडेंड कंपनी देती है four point three two percent का, बुक वैल्यू है फोर्टी नाइन पॉइंट फोर टू। तो काफ़ी अच्छे फंडामेंटल है और कंपनी मजबूती से आगे बढ़ रही है। कंपनी के अगर प्रॉफिट को देखें तो लगातार बढ़ा है कोविड के बावजूद। दिसंबर 2020 में कंपनी ने three thousand five hundred twenty seven crore rupees का प्रॉफिट कमाया। मार्च में प्रॉफिट बढ़कर three thousand seven hundred fifty five crore rupees हो गया। जून में थोड़ी सी कमी आई, three thousand two hundred seventy six crore rupees का प्रॉफिट सितंबर में फिर से बढ़ के three thousand seven hundred fourteen crore rupees तक प्रॉफिट पहुंच गया और दिसंबर 2021 में फोर थाउजेंड फिफ्टी सेवन तक करोड़ रुपये तक प्रॉफिट पहुंच गया। तो पिछले दिसंबर से दिसंबर में ज़बरदस्त बढ़ोतरी हुई है प्रॉफिट में। तो इससे बात समझ में आ रही है कंपनी बहुत तेज़ी से ग्रो कर रही है। कंपनी आपको पता ही है इसका कारोबार बहुत ज़्यादा फैला हुआ है। कंपनी का सबसे मुख्य जो बिजनेस है वो टोबैको का है, लेकिन कंपनी एक बड़ी फाइव स्टार होटल की श्रृंखला पूरे हिंदुस्तान में चलाती है। साथ में कंपनी का नोटबुक क्लासमेट के नाम से आती है जिनका बहुत अच्छा बिजनेस है। कंपनी एफएमसीजी में तो बहुत बड़ा नाम है, इनके सनफिस्ट, यिप्पी और बहुत सारे ब्रांड्स हैं जो लगातार तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं और ऊपर से इनके डेयरी प्रोडक्ट भी बहुत ज़्यादा चल रहे हैं और इसीलिए कहता हूँ कि इसमें आपको निवेश करना चाहिए, ये स्टॉक आपको मालामाल कर सकता है। और फ्रेंड्स, पाँच साल के लिए आपको आईटीसी को होल्ड कर लेना चाहिए। मुझे लगता है इस बार ये वन थाउजेंड को आराम से टच कर जाएगा। फ्रेंड्स, अगर आप बोनस में इंटरेस्टेड है तो आपको जॉनसन फार्मा की खरीदारी करनी चाहिए। वैसे तो ये छोटा सा पेनी स्टॉक है जिसकी प्राइस वन रुपीज़ के आसपास। फ्रेंड्स, जॉनसन फार्मा केयर आपको वन टेन के रेशियो में बोनस देने जा रही है, यानी अगर आपके पास कंपनी के दस शेयर है तो एक शेयर आपको बोनस मिलेगा, यानी इस तरह से आपके ग्यारह शेयर हो जाएंगे। इसकी अनाउंसमेंट डेट थी अठारह दो दो हज़ार बाईस और इसकी एक्स डेट है सात चार दो हज़ार बाईस, रिकॉर्ड डेट है आठ चार दो हज़ार बाईस। तो सात तारीख के पहले पहले आपके demate account में शेयर अगर होंगे तो आपको बोनस शेयर मिल जाएगा। अगर जॉनसन फार्मा केयर की बात करें तो 1.17 की प्राइस थी इसकी फ्राइडे को, जहाँ पे 3.31% की गिरावट देखने को मिली। तो काफ़ी छोटा सा स्टॉक है, पेनी स्टॉक की श्रेणी में आती है कंपनी, तो यहाँ पे रिस्क तो ज़्यादा है, ये बात समझे। और ये काफ़ी स्टॉक ज़बरदस्त दौड़ा भी है, लोगों को इसने मालामाल किया। यानी बारह पैसे की प्राइस थी इसकी ग्यारह मार्च दो हज़ार बीस को, दो साल में स्टॉक देख लो आप, बारह पैसे का आप इस समय एक रुपये सत्रह पैसे के आसपास है, तो काफ़ी ज़बरदस्त दौड़ा है।
और फ्रेंड्स ये हाई में चला गया था 1.65 यानी एक पैंसठ तक चला गया था 10 फरवरी को। उसके बाद जब बाजार में गिरावट हुई तो ये भी नीचे आया, फिलहाल एक सत्रह के आसपास है। तो आप चाहे तो निवेश कर सकते हैं, और लेकिन रिस्क की बहुत ज़्यादा, ये ध्यान रखें क्योंकि पेनी स्टॉक में श्रेणी में आता है। फ्रेंड्स अब हम चलेंगे उस कंपनी की तरफ जो आपको देने जा रही है शानदार डिविडेंड। हम बात कर रहे हैं गुजरात फ्लोरोकेमिकल्स लिमिटेड की। यह कंपनी आपको डिविडेंड देने जा रही है। कंपनी आपको 200% डिविडेंड देने जा रही है और इसकी डेट निकल के आ चुकी है। अनाउंसमेंट डेट थी तेईस तीन दो हज़ार बाईस, एक्स डेट है इकतीस तीन दो हज़ार बाईस। इसी महीने की इकतीस तारीख के पहले पहले आपके पास शेयर होंगे तो आपको डिविडेंड मिलने वाला है। कारोबार देखें तो 2920 पर इसकी प्राइस है, यानी 0.82% की गिरावट हमें देखने को मिली फ्राइडे को। तो काफ़ी मजबूती के साथ स्टॉक बढ़ रहा है। ये भी एक केमिकल कंपनी है deepak nitrite की तरफ और मजबूत कंपनी है। और यहाँ पे इसकी परफॉर्मेंस अगर देखें तो छः महीने पहले ये स्टॉक मात्र 1754 पर था, तो लगभग दुगुना हो चुका है पिछले छः महीने में। काफ़ी अच्छा स्टॉक दौड़ा है, तो यहाँ पे आप निवेश कर सकते हैं। और केमिकल सेक्टर में वैसे भी प्रचुर संभावना है, तो आप डिविडेंड भी पा सकते हैं। कंपनी का अच्छा खासा ट्रैक रिकॉर्ड है, कंपनी मजबूत है, आप निवेश कर सकते हैं, आप अपने हिसाब से निर्णय ले सकते हैं। लेकिन फ्रेंड कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से एक बार एडवाइस ले ले या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.